CBSE words में आपका स्वागत है। तो आज से हम स्टार्ट करेंगे class 9 science का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है Matter in our surroundings. तो स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर हम किस तरह से पढ़ेंगे। यहाँ पर हम ncert को बहुत डिटेल में एक एक चीज़ को बहुत अच्छे से हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पूरी ncert मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा विद एक्टिविटीज़, और जितने भी क्वेश्चन है सारी चीज़ें कवर होंगी। और अगर कोई चीज़ ऐसी होगी जिसको इम्पॉर्टेंट है ncert में पूरा नहीं दिया हुआ है, तो मैं बाहर से भी चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा, जितना ज़रूरत होगी उतना, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट होगी वो मैं आपको बताऊँगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लाइन बाय लाइन एक एक चीज़ डिटेल में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। As we look at our surrounding, हम अपने आसपास देखेंगे तो हम बहुत सारी वैरायटी की चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी, जो अलग अलग शेप की हैं, अलग अलग साइज़ की हैं और अलग अलग टेक्सचर यानी बनावट की हैं। ठीक है, शेप अलग है, साइज़ अलग है और बनावट अलग है। हर चीज़ जो यूनिवर्स के अंदर है वो क्या है, is made up of material. तो कोई भी चीज़ जो यूनिवर्स में है वो किसी ना किसी मटेरियल का बना होगा, भाई लोहे का, लकड़ी का, पत्थर का, किसी ना किसी चीज़ का बना होगा, जिसको साइंटिस्ट ने एक अलग से नाम दे दिया है। ठीक है, साइंटिफिक भाषा में उसने एक नाम दे दिया है साइंटिस्ट लोगों ने। क्या नाम है वो? Matter. यानी किसी भी चीज़, कोई भी चीज़ जिस चीज़ से मिलकर बनी है, जिस मटेरियल से बनी है, तो उस मटेरियल को साइंटिस्ट ने क्या नाम दे दिया है कि वो Matter है। जैसे जो एयर हम ब्रीथ करते हैं, जो हम हवा के सांस लेते हैं, जो खाना हम खाते हैं, पत्थर हो गया, क्लाउड्स हो गए, स्टार्स हो गए, प्लैनेट्स हो गए, एनिमल्स हो गए, यहाँ तक कि एक छोटी पानी की बूंद हो गई और एक छोटा सा सैंड का पार्टिकल टुकड़ा, ये सारी चीज़ क्या है? Matter है। ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ किसी ना किसी चीज़ से बनी हुई है, तो इसलिए हमने इसका नाम क्या कह दिया, Matter है। अच्छा, हम जब आसपास देखेंगे तो जो चीज़ें हमने अभी ऊपर डिस्कस की तो वो क्या कर रही हैं, ऑक्यूपाई कर रही हैं स्पेस, यानी कोई जगह घेर रही है। भाई बादल है तो कोई जगह है घेरेगा वो, पत्थर कहीं रखोगे तो उसको कोई जगह चाहिए, स्पेस वो घेरेगा, स्टार्स हो गए, प्लेनेट हो गए, तो ये सब कोई स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं, कोई जगह घेर रहे हैं। एंड have mass, और उसका कुछ मास होगा, कोई वज़न होगा। दूसरे शब्दों में कहें तो ये जो चीज़ें हमने ऊपर डिस्कस की, यानी Matter के बारे में जो हमने बात की, उनके पास दोनों चीज़ें have both, उनके पास मास है यानी उनका कुछ वज़न होगा और उनका कुछ वॉल्यूम होगा। वॉल्यूम होगा यानी वो कोई जगह घेर रहे हो, कहीं रखोगे तो उसके लिए कोई जगह चाहिए होगी, स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे। ठीक है, बहुत पहले टाइम से जो इंसान थे वो कोशिश कर रहे थे कि अपने आसपास की जो सराउंडिंग है, हमारे आसपास जो चीज़ें हैं उसको समझें, उसको जानें। अर्ली इंडियन फिलोसफर, जो पुराने ज़माने के पहले इंडियन फिलोसफर थे, फिलोसफर्स क्या होते हैं, जिनके पास नॉलेज होती है, विजडम होती है, यानी वो बुद्धिमान लोग होते हैं, तो वो हर चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं। ठीक है, और वो अपना नज़रिया चीज़ों के बारे में प्रेजेंट करते हैं। सिंपल समझो, वो थोड़े विजडम वाले लोग होते हैं, बुद्धिमान लोग होते हैं। ठीक है, तो इंडियन जो फिलोसफर थे उन्होंने Matter को क्लासीफाई किया था, बांटा था in the form of 5 basic element. 5 जो बेसिक एलिमेंट है उनमें उन्होंने बांट दिया था, और उसका नाम क्या दिया था ये जो इंडियन फिलोसफर थे, नाम दिया था पंच तत्व, ठीक है। इसमें क्या आ गया आपका, एयर हो गया, अर्थ हो गया, फायर, स्काई और वाटर। तो ये पांच हो गए। जब किसी की डेथ हो जाती है और क्रियाक्रम वगैरह पूरा हो जाता है तो हम क्या कहते हैं, उन्हें पंच तत्व में विलीन कर दिया, ठीक है। तो वहाँ से ये वर्ड है पंच तत्व। अकॉर्डिंग टू देम, यानी जो इंडियन फिलोसफर थे उनके हिसाब से एवरीथिंग, हर चीज़, चाहे वो लिविंग हो या लिविंग ना हो, वो इन्हीं पांच बेसिक एलिमेंट से मिलकर बनी है। यानी या तो एयर या अर्थ या फायर या स्काई या वाटर, इन्हीं से मिलकर बनी होगी। इसके अलावा कोई चीज़ नहीं है जिससे कोई भी चीज़ इस यूनिवर्स के अंदर बनी हो, ठीक है, चाहे वो लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग हो। अब जो प्राचीन ज़माने में जो ग्रीक फिलोसफर हुआ करते थे वो भी कुछ ऐसा ही क्लासिफिकेशन करते थे Matter का, यानी कुछ इसी तरह से उन्होंने भी Matter को बांटा था। अगर मॉडर्न डे की बात करें तो आज के टाइम जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने Matter को दो तरीके से क्लासीफाई किया है, ठीक है, two types of classification of matter. एक क्लासिफिकेशन है based on their physical property, तो एक क्लासिफिकेशन उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी के हिसाब से है और दूसरा उनके केमिकल नेचर के हिसाब से है। फिजिकल प्रॉपर्टी से क्या मतलब है कि उसका अपीयरेंस, यानी किसी भी सब्सटेंस की अगर हम फिजिकल प्रॉपर्टी जानना चाहेंगे तो उसमें क्या क्या चीज़ें हम जानते हैं। तो हम ये पूछेंगे बताओ उसका अपीयरेंस कैसा है, यानी दिखने में कैसा है, उसका टेक्सचर यानी उसकी बनावट कैसी है, उसका कलर कैसा है, उसकी महक कैसी है, उसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट क्या है, उसकी डेंसिटी क्या है, उसकी सॉल्युबिलिटी क्या है। इन सबको डिटेल में हम आगे देखेंगे, अभी शॉर्ट में बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी है, इसके हिसाब से हमने बांट दिया है। और दूसरा जो बांटने का तरीका है वो उसके केमिकल नेचर की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। केमिकल नेचर से मतलब क्या है कि यहाँ पर जिस सब्सटेंस की हमें केमिकल प्रॉपर्टी जाननी होती है ना, उसकी जो केमिकल आइडेंटिटी है, उसकी जो पहचान है, उसको थोड़ा सा हम बदलते हैं। जैसे हमें मिल्क की केमिकल प्रॉपर्टी जानना हो तो हम क्या करते हैं, मिल्क से उसे कर्ड में यानी दही में कन्वर्ट करते हैं, तब जाके हमें पता चलता है कि हाँ इसकी क्या प्रॉपर्टी। इसी तरह से और भी कई रूप में हम बदलते हैं। तो जब वो अपनी असल पहचान खोता है तो पता चलता है कि उसकी केमिकल नेचर क्या है। इसको आगे आपको देखना है, बहुत ज़्यादा इसके डिटेल में नहीं जाना है, ठीक है। मैं शॉर्ट में मैंने बता दिया कि इसका क्या मतलब है कि दो तरह से हमने Matter को क्लासीफाई करेंगे हम, जो आज के साइंटिस्ट इसी तरह क्लासीफाई कर रहे हैं और ऐसे हमें भी पढ़ना है। एक तो फिजिकल प्रॉपर्टी के हिसाब से, दूसरा उसका केमिकल नेचर कैसा है इस हिसाब से। तो इस चैप्टर में जो हमारा सारा फोकस रहेगा, जो हम लर्न करेंगे वो क्या है, about the matter based on its physical property. तो सारी जो बात होगी यहाँ पर वो Matter के फिजिकल प्रॉपर्टी के हिसाब से जो क्लासिफिकेशन है उसी हिसाब से हम पढ़ेंगे। और जो केमिकल एस्पेक्ट है यानी केमिकल नेचर के हिसाब से जो क्लासिफिकेशन है उसे हम आगे के चैप्टर्स में देखेंगे, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन था। अब मेन टॉपिक पे हम आगे बढ़ेंगे अगले लेक्चर में। तो यहाँ आकर आज का टॉपिक हमारा एंड होता है और ये सारी जो वीडियोज़ है मैं प्लेलिस्ट में ऐड करता जाऊँगा। अब वो प्लेलिस्ट आपको कहाँ से मिलेगी, कहाँ से देख सकते हो, उसकी हम बात कर लेते हैं।
और दूसरे सब्जेक्ट की अगर आपको वीडियो देखनी है तो चैनल का सिंपली नाम सर्च करना है CBSE words, D के बाद Z लगाना और उसके बाद क्लिक करेंगे तो होम वीडियो प्लेलिस्ट खुल जाएगा। प्लेलिस्ट पे क्लिक करना है, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ दिख जाएगा class 9। ये class 9 civics, class 9 geography की प्लेलिस्ट है। यहाँ से ओपन करके आप वीडियो देख सकते हैं। और दूसरा तरीका यह है कि आप वीडियो के नीचे राइट साइड कॉर्नर में एक एरो दी होगी, उस पर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में सारे प्लेलिस्ट के लिंक दिए हुए हैं, तो वहाँ से भी आप प्लेलिस्ट देख सकते हो। मेरा Telegram group है, आप उसे भी ज्वाइन कर लो। फेसबुक पेज है, उसे भी लाइक कर लो। सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। ओके, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.